तो यार आप इस वीडियो को देख के अपने घर बैठे amazon के लिए काम कर सकते हो और मतलब एक घंटे में आप 19 डॉलर तक कमा सकते हो, मतलब 1500 रुपीस से भी ज़्यादा आप कमा सकते हो। और वो भी सिर्फ सिंपल सादा काम करना है। और अगर आप घर में बैठे हो, मतलब अगर आप एक फुल टाइम वर्क चाहते हो, एक पार्ट टाइम वर्क चाहते हो, तो आप इस काम को ईजिली कर सकते हो। अगर आप एक पार्ट टाइम वर्क चाहते हो तो अगर आप एक घंटा कर रहे हो, दो घंटा कर रहे हो, आप कॉलेज जाते हो, ऑफिस जाते हो तो भी कर सकते हो। अगर आप कॉलेज या फिर ऑफिस नहीं जाते, आप इस काम को फुल टाइम करना चाहो तो आप वो भी कर सकते हो। आपको एक घंटे के लिए ये मतलब जो amazon की वेबसाइट है वो आपको 1500 से भी ज़्यादा रुपए पे करती है। और अगर आपने amazon के बारे में सुना ही होगा, अगर आप इंडिया में रहते हो तो ऑफकोर्स यार बहुत लोगों को पता है कि amazon क्या काम करता है, जो कि आपको जो है घर में जो भी है प्रोडक्ट्स वगैरह डिलीवर करता है, एक ई कॉमर्स वेबसाइट है। तो आप उसके लिए घर बैठे अपने फ़ोन की हेल्प से, अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप काम कर सकते हो। अगर ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है कि अगर आप लैपटॉप ही होना चाहिए, आप अपने फ़ोन की भी हेल्प से काम कर सकते हो, अपना मोबाइल डेटा की हेल्प से। अगर आपके पास वाईफाई है तो यार और भी ज़्यादा अच्छा है। और जो मैं बोल रहा हूँ सिंपल सा काम रहता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि एग्जैक्टली करना क्या है। आपने अगर amazon से या फिर फ्लिपकार्ट से कोई प्रोडक्ट वगैरह ऑर्डर किया होगा या फिर आपने ओला या फिर उबर की सर्विसेज यूज़ की होगी, तो आपको एक चीज़ पता होगी, जब भी आपका कोई प्रोडक्ट आने में लेट हो जाता है या फिर प्रोडक्ट आपको मिलता ही नहीं है, तो आप क्या करते हो, उनके कस्टमर केयर सर्विस को फ़ोन करते हो और वो आपका प्रॉब्लम Solved कर देते हैं। जो भी अपना उनका पोर्टल रहता है amazon का, उसमें देखते हैं और आपको प्रॉब्लम Solved करने के लिए हेल्प करते हैं, या फिर उनके सीनियर लेवल के जो भी एग्जीक्यूटिव है उनसे बात करते हैं और आपका प्रॉब्लम Solved कर देते हैं। तो अगर मैं आपको बोलूँ आपको भी यही सेम चीज़ करनी है तो मतलब आप घर पे बैठ सकते हो अपने फ़ोन से, या फिर कर सकते हो अपने लैपटॉप अगर आपके पास है तो आप उससे कर सकते हो। आपको क्या करना है, सिर्फ कस्टमर सर्विस केयर की तरह एक बात करनी है आपको, या फिर इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश में ही बात कर सकते हो। ज़्यादातर लोग हिंदी में ही आपको बात करने करते हुए मिलेंगे, क्योंकि यार हम इंडिया में है तो ज़्यादातर जो भी पॉपुलेशन है इंडिया की वो जनरली हिंदी में ही बात करती है। तो अगर आपको हिंदी आती है, इंग्लिश आती है, तो आप इस जॉब के लिए आराम से रजिस्टर हो सकते हो। और ज़्यादातर चांसेस यही रहते हैं, मतलब लगभग 90% चांसेस रहते हैं कि ये आपको जॉब देंगे, क्योंकि इन लोग को क्या है, इन लोग को जॉब चाहिए, क्योंकि उन लोग की क्या है, ई कॉमर्स की जो वेबसाइट है वो अब ग्रो कर रही है, जैसे कि amazon हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, तो उन लोग के भी जॉब्स की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो उनके कस्टमर के रिव्यूज़ या फिर प्रॉब्लम्स को Solved कर पाए, इसलिए वो आपको आराम से जॉब में अपॉइंट भी कर देंगे। तो आपको वो सारी चीज़ें कैसे करनी है, मतलब उनके ऊपर रजिस्टर कैसे करना है, amazon के ऊपर जॉब कैसे फाइंड करनी है, और मतलब जो भी है कस्टमर केयर सर्विस के ऊपर रजिस्टर कैसे करना है वो भी बताऊंगा। सारी चीज़ें मैंने बताई है वीडियो में, प्रैक्टिकली करके दिखाया हुआ है। तो अब बढ़ते हैं हमारे फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जहाँ पे मैं आपको सारी प्रोसीजर को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो यार अब आ चुके हैं हम लोग हमारे फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, और जो भी मैं जैसी प्रोसीजर बता रहा हूँ वही सेम प्रोसीजर आपको अपने भी फ़ोन या फिर लैपटॉप में फॉलो करनी है, ताकि आप भी जो भी प्रोसीजर मैं फॉलो कर रहा हूँ वही कर पाओ। तो यार सबसे पहले मैं गूगल का ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ, चाहे तो आप गूगल क्रोम भी यूज़ कर सकते हो। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में क्या सर्च करना है, यहाँ पे आप सर्च करोगे Amazon jobs.
अब आपको यहाँ पे बहुत सारे जॉब्स मिल जाएंगे, बट आपको सारे जॉब्स नहीं करने हैं, ऐसे जॉब्स करने हैं, ऐसे जॉब्स मैं आपको बताऊंगा जिसको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं लगता और वो जॉब्स कोई भी कर सकता है, जाकि एट्थ पास कर सकता है, जो भी टेंथ पास कर सकता है, ट्वेल्थ पास कर सकते हैं, या फिर जो ग्रेजुएशन हो गया वो भी कर सकता है। मतलब कोई भी बेसिक रिक्वायरमेंट नहीं है उस जॉब्स को करने के लिए। तो अभी सबसे पहले मैं ऊपर वाला ऑप्शन जो है amazon jobs का, उसके ऊपर सिंपली से प्रेस कर देता हूँ। और प्रेस करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फाइंड जॉब, और यहाँ पे एक सर्च बार आ चुका है और यहाँ पे लोकेशन आ चुके हैं। सबसे पहले मैं आपको नीचे स्वाइप करके यहाँ पे दिखा देता हूँ अपॉर्चुनिटीज फॉर Student. यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए ये लोग ने अपॉर्चुनिटीज दी है। यहाँ पे आपको मिल जाएंगे वर्चुअल जॉब्स में मिल जाएंगे और मतलब ऑफलाइन करने के जो जो जॉब्स रहते हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। इसका मतलब क्या रहता है, वर्चुअल जॉब्स का मतलब रहता है आप घर बैठ के अपने फ़ोन की हेल्प से या फिर अपने कंप्यूटर की हेल्प से, आप इंटरनेट कनेक्शन आपके पास होना चाहिए और आप घर बैठे काम कर सकते हो, आपको पैसे मिलेंगे। ऑफलाइन जॉब्स जो होते हैं, जो आपको मतलब उनके वेयर हाउस में जाना पड़ेगा, उनके स्टोर में जाना पड़ेगा, उनको हेल्प वगैरह करने के लिए वगैरह, उसके लिए आपको पैसे मिलेंगे। तो अपॉर्चुनिटीज़ जो भी है Student के लिए वो दो तरह की रहती है। अगर मैं नीचे स्वाइप करता हूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ware house and hourly job. यहाँ पे जो वेयर हाउस और जो आवरली जॉब्स है वो भी दो प्रकार के होते हैं, एक ऑनलाइन और एक ऑफलाइन। ऑनलाइन में आपको क्या करना है, जो भी वेयर हाउस की इन्वेंट्री है वो आपको ऑनलाइन अपनी कंप्यूटर की हेल्प से या फिर अपने फ़ोन की हेल्प से मैनेज करनी है। मतलब कितने प्रोडक्ट्स अभी है वेयर हाउस में, कितने लोगों के है वगैरह, सब पे लेबल है कि नहीं, क्यूआर कोड है कि नहीं, वो सारी चीज़ें आपको देखनी है ऑनलाइन में। और ऑफलाइन में आपको खुद जाके प्रोडक्ट्स को जो है अरेंज करनी है उनके वेयर हाउस में, आपको सब में क्यूआर कोड चिपकाने हैं और जो भी कोड्स वगैरह रहते हैं अच्छे से मतलब हैंडल करना है प्रोडक्ट को। जो भी शिपिंग वाले डिलीवरी गाइज आएंगे उनको आपको प्रोडक्ट पहुंचाने हैं, ऐसे वगैरह छोटे मोटे काम आपको ऑफलाइन में भी करने पड़ेंगे। तो आप दोनों भी चूज कर सकते हैं। यहाँ पे जो व्यू ओपन जॉब्स वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक करके जो भी है सारे जॉब्स देख सकते हो। सबसे पहले मैं आपको ईजीएस्ट जॉब बता दूँ, यहाँ पे आपको सिंपली से सर्च बार के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे वेयर हाउस सेलेक्ट करना है। यहाँ पे जैसे ही मैं वेयर हाउस से सेलेक्ट कर सकता हूँ, अगर आप जो है मतलब फ़ोन से ही करना चाहते हो या फिर अपने लैपटॉप से, मतलब ऑनलाइन जॉब अगर आप वेयर हाउस में करना चाहते हो तो आपको लोकेशन सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऑफलाइन जॉब्स करने हैं मतलब वहाँ पे जाके, तो आपको लोकेशन में अपनी लोकेशन जो है आप जहाँ पे जा सकते हो लोकेशन में काम करने के लिए वो आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं सिंपली से अब मैं Online Jobs की तलाश कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने सिंपली से लिख दिया है वेयर हाउस ऑपरेटिव और मैंने सर्च के ऊपर प्रेस कर दिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे पहला ही जॉब आ चुका है। यहाँ पे आपको सिंपली से लिखा हुआ मिल जाएगा नो फॉर्मल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड, मतलब अगर आपके पास कोई डिग्री नहीं है, आप ट्वेल्थ पास टेंथ पास नहीं भी हो तो भी आप इस जॉब को आराम से कर सकते हो। यहाँ पे नीचे भी आपको काफ़ी सारे जॉब्स मिल जाते हैं, जैसे कि आईटी सपोर्ट एसोसिएट, यहाँ पे लॉजिस्टिक स्पेशलिस्ट मिल जाते हैं। लॉजिस्टिक स्पेशलिस्ट मतलब जो भी है प्रोडक्ट्स वगैरह हैंडल करना वगैरह वो सारी चीज़ें। यहाँ पे सिटी मैनेजर एक्सटर्नल फुलफिलमेंट वो वाला भी मिल जाता है। यहाँ पे अगर मैं और नीचे स्वाइप करूँ तो सीनियर बीआई एनालिस्ट, यहाँ पे एनालिस्ट के जो जॉब है एक चीज़ ध्यान रखना वो बहुत ज़्यादा आपको पे करेंगे, बट एनालिस्ट के जो भी जॉब रहते हैं उनके लिए आपको जो है क्वालिफिकेशन भी थोड़ी अच्छी करनी पड़ती है।
अगर आपके पास क्वालिफिकेशन ऑलरेडी है इस एनालिसिस के फील्ड में तो आपको ईजिली जॉब मिल जाएंगे। अगर आपके पास कोई भी फॉर्मल क्वालिफिकेशन नहीं है फिर भी आप आराम से इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अगर आप सिलेक्ट हो गए तो काफ़ी अच्छी बात है, नहीं तो आप वेयर हाउस वाला हो गया, या फिर मैं आपको आगे और एक जॉब बताने वाला हूँ जो कि बहुत बढ़िया जॉब है, उसमें भी आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, वो भी एक ऑनलाइन जॉब ही है। अब मैं आपको उस दूसरी जॉब की तरफ लेके चलता हूँ। यहाँ पे आपको सर्च बार में ये जो है वो कैंसिल कर देना है और यहाँ पे एक जो बढ़िया तरीके का जॉब है वो है कस्टमर केयर। यहाँ पे आपको लिखना है कस्टमर केयर। वो कैसे करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे मैंने लिख दिया कस्टमर केयर और मैंने सर्च कर दिया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वर्चुअल कस्टमर केयर वगैरह आ चुका है और मैंने सर्च जॉब के ऊपर प्रेस कर दिया। अब मैंने वर्चुअल इसलिए डाला क्योंकि मुझे घर बैठ के ही काम करना है, मुझे कहीं पे जाना नहीं है ऑफलाइन वगैरह। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बेसिक क्वालिफिकेशंस भी अच्छे आ चुके हैं। हाई स्कूल डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास या फिर सिक्स मंथ प्रोफेशनल वगैरह होना चाहिए। ये लोग मतलब जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो इतना चेक नहीं करते, आप उन्हें ऐसे ही बोल सकते हो, मतलब अपने रिज्यूम में लिख सकते हो, या फिर अगर आपका इंटरव्यू लिया जाए, मतलब बेसिकली होता तो नहीं है इंटरव्यू, पर अगर आपका हो गया मतलब क्वालिफिकेशन के लिए, तो आप सिंपली से उन्हें बोल सकते हो कि हमारे इधर का जो शॉप है या फिर कहीं आपने किया रहेगा सच में तो भी बोल सकते हो, या फिर बोल सकते हो मुझे थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है हमारे के जो शॉप्स है या फिर जो छोटी सी ई कॉमर्स साइट में मैंने काम किया था, ऐसे वो कुछ ग्राउंड लेवल पे जाके आपकी चेकिंग वगैरह नहीं करते कि सच में इस बंदे ने किया था कि नहीं। तो ऐसे करके आप सिंपली से कस्टमर केयर वाले जॉब्स को क्लेम कर पाओगे। यहाँ पे आप सिंपली से जैसी फर्स्ट जॉब के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे अप्लाई नाउ की तरफ आ जाएगा। बट आपको एक चीज़ मैं पहले ही बता देता हूँ, कस्टमर केयर का जॉब करने के लिए आपको जो है ठंडे दिमाग वाला होना चाहिए। मतलब जो भी है कस्टमर जब भी है जो भी है गुस्से में रहता है, जब भी मतलब उसको कोई सर्विस रिसीव नहीं हुई या फिर उसको प्रोडक्ट डिफेक्टिव आ गया, प्रोडक्ट आया ही नहीं, प्रोडक्ट टूटा हुआ है, बहुत सारी चीज़ें मतलब उन लोग को दिक्कतें रह सकती है। और आपको जो है मतलब रीजनिंग देके अच्छी तरीके से उनकी मतलब जो भी है बातें पहले सुन के लेनी है और बाद में आपको सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने हैं। आपको अगर कस्टमर भड़क जाता है तो आपको उसके ऊपर ज़्यादा रिएक्ट नहीं करना है, आपको कामली काम करना है, क्योंकि आपको क्या करना है जॉब में टिका हुआ रहना है और ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी क्लेम करनी है। इसलिए अगर आप वो एंगर इश्यूज़ है आपको तो आप वो एंगर इश्यूज़ मैनेज नहीं कर पाते तो ये आप आपके लिए जॉब नहीं है। आप चाहो तो वेयर हाउस वगैरह इन सारे जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो।
तो यहाँ पे मैं आपको एक और एक जॉब बताता हूँ जो भी बहुत ही बढ़िया जॉब है। यहाँ पे आपको सिंपली से जो आपने पहले सर्च किया था कस्टमर केयर करके, वही आपको सिंपली से सर्च करना है। बट यहाँ पे आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो है क्वालिटी एनालिस्ट, क्वालिटी मतलब जो भी है कमिटमेंट लिखा हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपको एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट प्रोडक्ट्स का या फिर जो भी है एप्लीकेशंस का। यहाँ पे वर्ड, पावर पॉइंट वगैरह जो भी एप्लीकेशंस है। और ये लोग क्या करेंगे, आपको जो है मतलब जो भी प्रोडक्ट्स वगैरह भेजेंगे क्वालिटी चेक के लिए। मतलब कभी-कभी क्या होता है कि जो वॉच रहता है, अगर एक समझो कोई amazon पे वॉच बेच रहा है और अगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं कस्टमर जिनको डिफेक्टिव वॉच मिल रहा है, तो आपको वो लोग आप मतलब जो है भी है वॉच भेजेंगे, आपको बोलेंगे कि आप इसका क्वालिटी चेक करो कैसा है वगैरह। आप जो भी है उन कस्टमर ने जो इस वॉच को बुरे रिव्यूज़ दिए हैं उनसे बात करो आप फ़ोन पे या फिर ईमेल पे, व्हाट्सएप पे, और उनसे ये पता लगाओ कि इस वॉच में ऐसा क्या है जो उन लोग को मतलब पसंद नहीं आ रहा है इसके बारे में। तो वो लोग क्या करते हैं, यही सारे काम करते हैं, उस रिपोर्ट को जो है वो एक्सेल में बनाते हैं या फिर वर्ड में बनाते हैं। ऐसे ही सिंपल बेसिक सा जॉब रहता है, ये आप ऑनलाइन आराम से कर पाओगे। यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे यूएसए यूएसए आया हुआ है, यहाँ पे आप लोकेशन डाल सकते हो और अपनी लोकेशन से भी कर सकते हो, या फिर ये यूएस भी रहने दे सकते हो। वैसे ही अभी आपको वर्चुअली जॉब करना है, मतलब ऑनलाइन ही जॉब करना है अपने फ़ोन से या फिर लैपटॉप से, तो आप डायरेक्टली वैसे भी कर सकते हो। अब सिंपली से और भी ज़्यादा जॉब्स ये जो amazon है प्रोवाइड करती है, जैसे कि एनालिस्ट का हो गया, अकाउंटेंट का हो गया, तो आप उन भी जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। डिजिटल मार्केटिंग का भी जॉब है, गूगल एनालिसिस का भी जॉब है, वो भी आप कर सकते हो। गूगल तो जैसे ही डिजिटल मार्केटिंग का और जो भी है गूगल एनालिसिस का फ्री में कोर्स प्रोवाइड करती है, वो भी मैं अगले वीडियो में बताऊंगा कहाँ से लेना है। अगर आपको आता है तो आप वो भी इसके ऊपर आसानी से अप्लाई कर सकते हो, वो भी Online Jobs ही है। तो I hope आपको सारी चीज़ें इसमें समझ आ गई होगी।
तो यार ये जो कस्टमर केयर सर्विस का काम है तो सिंपल तो बहुत है, बट आपको एक चीज़ की ज़रूर से रिक्वायरमेंट लगेगी, कोई भी प्रोफेशनल स्किल नहीं चाहिए। बस आपको क्या होना चाहिए, जब भी आप किसी का मतलब डाउट सॉल्व करोगे, कस्टमर के रिलेटेड उनका कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करोगे, तो हो सकता है वो कस्टमर गुस्से में हो और आपको उस समय पेशेंट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप मतलब आपका स्वभाव है कि आप जल्दी भड़क जाते हो तो ये काम आपके लिए नहीं है। और अगर आप इस काम को करना चाहते हैं तो आपको पेशेंटली काम करना है, अगर चाहे कस्टमर जितना भी गुस्से में हो, क्योंकि अगर उसके डिफेक्टिव प्रोडक्ट मिला होगा, अगर या फिर उसकी डिलीवरी लेट हो गई होगी प्रोडक्ट की, या फिर अगर उसे प्रोडक्ट मिला ही ना हो, तो उसके डाउट आपको पेशेंटली क्लियर करने चाहिए और उसे एकदम जो है अंडरस्टैंडिंग वाली रीजनिंग देनी आपको आनी चाहिए, जो कि आपको ट्रेनिंग अगर आप उसके ऊपर रजिस्टर करोगे तो आपको जो है वो लोग कोर्सेज प्रोवाइड करेंगे जो कि फ्री रहते हैं हंड्रेड परसेंट। उसमें आपको पता ही चल जाएगा कि कैसे सारे डाउट्स मतलब रहते हैं, आपको कैसे सॉल्व करने पड़ते हैं। ट्रेनिंग के लिए भी आपको बीस मतलब बीस मिनट या फिर आधा घंटा ही लगता है, मतलब अगर आप आधा एक घंटा देते हो तो आपकी आराम से ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी और आप उस मतलब जो भी है Amazon Jobs के ऊपर रजिस्टर हो पाओगे। तो क्या है, मैं आगे भी फ्यूचर में भी, अभी मैंने सिर्फ amazon के रिलेटेड ही जॉब लाया है, मैं और भी इन फ्यूचर मतलब जो भी है फ्लिपकार्ट से रिलेटेड, amazon के रिलेटेड और भी जो भी जॉब रहते हैं, जैसे कि शिपिंग से लेके डिलीवरी से लेके, क्योंकि यार बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जो ये चाहते हैं कि उन्हें ऐसे पार्ट टाइम या फिर फुल टाइम जॉब्स भी चाहिए जो वो ऑफलाइन कर पाए और उससे जो भी है पैसा जनरेट कर पाए, जिससे वो अपनी कॉलेज फीस वगैरह वो सारी चीज़ें भर पाए। तो यार आपको क्या करना है, सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट मैं अपने चैनल पे डालता रहूँगा। और जब ये ओला उबर से रिलेटेड भी कस्टमर केयर का मैं ढूंढूंगा और आपके लिए कंटेंट बनाता रहूँगा।
तो आपको क्या करना है, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट करना है ताकि मैं जब भी कोई भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाओ और आपको सबसे पहले वो वीडियो देखने का मौका मिले। तो क्या करना है आपको, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना और मैं चलता हूँ और मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।